जहें दोस्तों स्वागत है आपका हमारे एक और नए वीडियो पे आज की इस वीडियो पे हम बात करेंगे TVS XL 100 Heavy Duty iTouch Start AC Model के बारे में इसमें हम जानेंगे इसके औरवर प्राइस और फाइनेस के बारे में अगर आप डाउन पेमेंट दे कर लेना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरे जरूर देखना इसमें कितना डाउन पेमेंट लगता है कितना मंदले किस्त बनता है इसकी पूरी जनकारी बताने वाला हूं तो आप वीडियो पूरे जरूर देखना तो चलिए वीडियो पड़ता है आप इतने में घर ले जा सकते हैं अगर वहीं पर आप इसे फाइनेंस कराते हैं तो यहां पर फाइनेंस चार्ज लगता है जिसमें फाइल चार्ज लगता है 4500 अलग-अलग शुरू में अलग-अलग इसका फाइल चार्ज लगता है तो यहां पर 4500 का फाइल चार्ज लगता है तो टोटल हो जाता है बाइक का प्राइस 46800 वहीं पार आप इसमें 10,000 का दाउन प्रेमिन करते हैं तो आपका लों अमाउंट बसता है 5800 विघा 15 800 में 12% का इंटरेस्थ लगाते हैं सभी बैंग में 12% से स्टार्ट हो जाता है अलग-अलग बैंग में अलग-अलग इसका interest रहता है तो यहाँ पर 12% का interest लगाते हैं 56,800 में तो एक साल का interest बनता है 6,816 रुपया इसमें आपका मंतली किस्त बनता है एक साल वाले प्लान में 5,301 रुपया अगर वही पर आप इसे 2 साल के लिए finance कराते हैं तो उसमें 12% का interest लगाने पर 13,632 रुपय का इसका 2 साल का interest बनता है इसमें आपका मंतली किस्त बनता है 2,934 रुपया अगर वही पर इसे 3 साल के लिए finance कराते हैं तो इसमें आपको interest जादा लगेगा 20,448 रुपया और इसमें आपको मंतली किस्त बनता है 245 रुपया तो सबसे best option है आप second plan से ले सकत हैं जिसमें 2 साल का EMA पर आना पड़ेगा 29,44 रुपया इसमें आपको interest भी कम देना पड़ेगा 13,632 रुपया और उससे best है एक साल वाले प्लान में लेकिन इसमें आपको मंतली किस्त तब 5,301 रुपया देना पड़ेगा तो दोस्तों कैसी लगी छोटी सी जानकारी कमेंट में जरूर बताएं और मिलते हैं नेक्स्ट डूटों में तब तक के लिए जय हिन